Hey guys welcome back to Garam Gossip. आज मैं आपके लिए बवाल ये मूवी के बारे में रिव्यू और उसके Hot scenes के timing के बारे में आपको डिटेल बताने वाला हूँ। सो, पहले हम जाएंगे इसके Castline के ऊपर, उसके बाद डिटेल्स, उसके बाद Hot scenes के timing के ऊपर, लास्ट में हम डिस्कस करेंगे इसकी बेसिक Storyline और इसके रिव्यू के बारे में। So let's come upon its Castline. इसमें Jahnvi Kapoor ने निशा दीक्षित का रोल प्ले किया। So let's come upon its detail. ये रिलीज हुई थी twenty first of July twenty twenty three को। इसकी टोटल लेंथ इस मूवी की टू आवर्स सेवनटीन मिनट्स है। इसकी स्टाइल ड्रामा और एक्शन में आती है। इसकी I M D rating seven out of ten है। इसका O T T platform Amazon Prime है और इसकी लैंग्वेज ऑफ ओरिजिन हिंदी है। So let's come upon its hot scenes के timing के ऊपर। इसमें एक ही हॉट सीन आता है जो होता है one hour thirty minutes and fifty five seconds पर Jahnvi Kapoor का एक पैशनेट डांस सिंग सीन और हॉट डांसिंग सीन दिखाया गया है। So let's come upon its main basic story line. तो Storyline और रिव्यू हम दोनों एक साथ करेंगे, जहाँ पर स्टोरी की शुरुआत होती है, जहाँ पर एक लड़का अपने स्कूल में सिखा रहा होता है और स्कूल में सिखाते सिखाते उसका एक ही फंडा होता है कि वो कुछ करता नहीं है, अपने जो स्टूडेंट है उनको ही खुद से पढ़वाता है, जिससे उसका जो इनका नेम है वो अजय दीक्षित है। तो अजय एक बहुत ही लापरवाह इंसान है जिसके लाइफ में कुछ नहीं है, वो सिर्फ अपना सोशल स्टेटस बचाना चाहता है या सो, सोशल स्टेटस ऊपर लाना चाहता है। इसके पूरे के पूरे इर्द गिर्द ही सब कुछ चल रहा होता है। तो वहाँ पर उससे समझ आता है कि उसके खिलाफ एक टीचर कुछ ना कुछ प्लान कर रहा होता है जिससे वो निकाला जाए, पर हर बार उसकी किस्मत अच्छी रहती है और उसके जो स्टूडेंट है वो भी उससे बहुत ज़्यादा प्यार करते, इस वजह से वो पकड़ा नहीं जाता। हर बार कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है जिससे वो छूट जाता है। तो इसकी वजह से अब एक बार उसको सोशल स्टेटस ऊपर लाने के लिए वो एक अच्छी लड़की ढूंढता है जो एक अपर क्लास की हो, वो जो शहर में पड़ी हो, जहाँ पर उसे निशा मिल जाती है। तो निशा बहुत पढ़ी लिखी होती है और अजय उतना पढ़ा लिखा नहीं होता। वो अपना स्टेटस बचाने के लिए उससे शादी करता है। वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर होती है, सुशील होती है और उसमें एक ही कमी होती है कि उसको एक डिसीज होता है, मतलब उसको मिर्ची का दौरा आ जाता है जब वो स्ट्रेस में होती है, इस वजह से उसकी शादी नहीं हो पा रही। तो वो भी उसको अच्छा इग्नोर कर देता है, पर बाद में उसे पता चल जाता है कि उसकी जब सुहागरात होती है उस टाइम पर उसे पता चल जाता है कि उसको मिर्ची का दौरा आ चुका है। तो वो उसे एक सोशल स्टेटस को कम मानता है, जिससे उसे बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। उसको लगता है कि ये अगर लोगों में पता चल जाए तो बहुत ज़्यादा बेइज्जती होगी मेरी, क्योंकि मैं भी एक गुड लुकिंग हूँ। अब निशा बहुत ही ज़्यादा उसे करीब आने की कोशिश करती है, पर अजय उसे बहुत बार एक वार्निंग देकर छोड़ देता है और उसे बोल देता है कि हमारे बीच में कुछ ऐसा नहीं हो सकता। अब इस स्ट्रेस में जब वो स्कूल जाता है तब एक लड़के को थप्पड़ मार देता है। अब थप्पड़ मारने के बाद दूसरे दिन बहुत ज़्यादा बवाल हो जाता है, जहाँ पर उसे पता चल जाता है कि जिसने उसने मारा था वो विधायक का बेटा है। और विधायक स्कूल में आकर उसे बहुत कंप्लेन करता है और उसे बोल देता है कि मैं तुम पे कंप्लेन करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर एक सोशल एक्ट या आईपीसी कोड के खिलाफ जाने की उसकी औकात नहीं थी और वो लड़कों को या उसके स्टूडेंट को नहीं मार सकता, इस वजह से उसके ऊपर केस दर्ज होने की संभावना थी। अब वो अपना स्टेटस बचाने के लिए कुछ ऐसा प्लान करता है जहाँ पर वो यूरोप में जाकर हिटलर या सब जो हिस्ट्री है उसके बारे में पढ़ने का एक मौका पूछ लेता है और प्रिंसिपल उसे मौका दे भी देते हैं, जहाँ पर वो सोशल स्टेटस बचाने के लिए अपनी बीबी को लेकर वहाँ चली जाता है, पर वो दोनों भी स्ट्रिक्टली वहाँ पर एक दूसरे के खिलाफ थे। और वहाँ पर जाने के बाद उसे पता चल जाता है कि उसकी जो इंग्लिश है वो वहाँ पर नहीं चलेगी, उसकी जो गाँव वाली इंग्लिश है वो बहुत ज़्यादा बेकार है, तो इस वजह से उसकी जो वाइफ है वो बहुत ज़्यादा वेल सेटल्ड इंग्लिश बोल पाती है, इस वजह से वो भी उसको हेल्प करने की कोशिश के बारे में वो पूछ लेता है, जहाँ पर बहुत बार वो पूछने के बाद वो मान जाती है और मानने के बाद वहाँ पर हमें पता चल जाता है कि कैसे वो हर बार उसकी मदद करती है। जहाँ पर एक टाइम ऐसा आ जाता है जहाँ पर वो दोनों भी करीब आ जाते हैं और वो करीब आने की वीडियो जो है वो फेसबुक पे डाल देती है। फेसबुक पे डालने के बाद वहाँ पर उसे पता चल जाता है कि विधायक ने ये जो वीडियो है वो देख ली है। विधायक वहाँ पर बहुत ज़्यादा बवाल करने लगता है कि तुम्हारा जो जो टीचर है वो वहाँ पर सुहागरात मनाने गया है या सीखने गया है, तो ये सब कुछ अजय को पता चल जाता है, तब वो बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाता है और अपनी बीवी को बहुत ज़्यादा चीज़ें बोल देता है और बीवी बहुत ज़्यादा चिढ़ जाती है उस चीज़ों पर, क्योंकि वो सिर्फ उसके नज़दीक आना चाहती थी, उस अपनी लव लाइफ बचाना चाहती थी। और दूसरे साइड पर हमें पता चल जाता है कि उसके फैमिली को या अजय या निशा के फैमिली को पता चल जाता है कि वो दोनों भी डिवोर्स लेना चाहते हैं और दोनों को वही पेपर, डिवोर्स पेपर मिल जाते हैं, तो वो दोनों भी एक दूसरे के कन्फ्रंट करते हैं फैमिली को, ये सब कुछ हो रहा है। तो वहाँ हमें दूसरे साइड पर दिखाया जाता है कि कैसे अब हिटलर के बारे में वो बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाता है, उस चीज़ को बहुत ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट लेने लगता है और अब ट्रांसलेटर के लिए उसकी बीवी होती है, तब वो जब एक एक चीज़ ट्रांसलेट करता है और एक चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा information मालूम हो जाती है। तब उसे पता चल जाता है कि बहुत ज़्यादा वर्ल्ड वॉर टू में बहुत ज़्यादा ऐसे चीज़ें हुई थी जो उसके मतलब माइंड को बहुत ज़्यादा रिफ्रेश कर देती है और ऐसे ऐसे चीज़ों के बारे में उसे पता चल जाता है जहाँ पर हिटलर ने बहुत ज़्यादा क्रूर चीज़ें की होती है। हर एक मोमेंट को वो खुद इमेजिन करने लगता है, खुद एक एक चीज़ को एक फील करने लगता है। और बाद में हमें दिखाया जाता है कि कैसे उसकी घर वापसी हो जाती है और घर वापसी में उससे बहुत ज़्यादा एक अलग ट्रीट किया जाता है और उसके हर एक चीज़ों को, हर एक टीचर को उसको बहुत ज़्यादा गर्व होता है जो उसने चीज़ें की है। और इन चीज़ों की वजह से उसके स्कूल में भी बहुत ज़्यादा नाम हो जाता है और विधायक भी कुछ नहीं कर पाता। और जब वो लौटता है तब उसके पिताजी को मालूम होता है कि वो डिवोर्स करने वाला है, तब उसकी बीवी कहाँ रहेगी, यही रहेगी। तब उन्होंने पता चल जाता है कि वो उनका जो इरादा है डिवोर्स का, वो उन्होंने हटा दिया है। और इसे मिक्स फीलिंग के साथ ये मूवी यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। ये मूवी की I M D rating seven out of ten है। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी मूवी है, आपको एक अलग ही इंस्पिरेशन देगी। इस मूवी का अलग ही क्राइटेरिया है। तो ये प्लीज़ मूवी देखिएगा और बहुत अच्छी मूवी है। इस मूवी का जो पॉइंट ऑफ कंडक्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अलग है दूसरी मूवियों के अलावा। तो I will give this movie eight out of ten, बहुत ही अच्छी मूवी है। So thank you for watching this video. बाकी का तो हमारा एआई बता ही देगा।
थैंक्स वीडियो पूरा देखने के लिए। Next hot and spicy video के लिए कल मिलते हैं। Same time same channel but different subject के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.